कि यहां पर जलजली जमीन जो है आप लोगों ने देखा भी योगा यूटूब पर काफी फेमस हुई थी जिसको दिखाने के लिए यहां पर आया हूँ क्या कहना चाहेंगे यहां के बारे में मानसुन आपको अनन मिलेगा और यहां बहुत अच्छा जगाए यहां चोटे छोटे बच्छों के लिए जल जमीन में जाएंगे तो बच्चे असरुच्षित भी रहते हैं इसलिए बच्चों को यहीं पर ही सुरच्छी छोड़ दिया चूटी चूटी गाड़िया दिखे जीव को पार्जन का साधन भी है बच्छों को बैठाते हैं तो क्या सेव्टी रखते हैं कि बच्चे सुरच्षित रहें आपको यही करना है कि आप अपने से कस्टी से उनको छोड़ना नहीं है आपको गाड़ी पीछे पकड़ करके चलना है आप क्या कहना चाहेंगे का बोलना चाहेंगे अपने खुद से राइड कोई जबर जरस्ती कोई पी खाके आता है तो अपने प्यल देगा तो उसको कहा कर रखते हैं अब लड़ाई करने लगते हैं ज्यादा बोल देंगे तो इसका आपने यहां के डियफो यहां के आपनो उनको बताया नहीं कि ऐस से इसलों पर आप जाते हैं तो वहां पर मदिरा का पान ना करें और सुच्छता का विशेश ज्यान रखें यहां भी लिए जलजली का वाज़ा ने रहे हैं यह जलजली यहां पर काफी दूर दूसरे लोग आते हैं और इसका आनंद लेने के लिए इस पे जब आप कूदे जे तो जैसे गद्यपे आपने आपको मिलेगा व। के जरा दिखाए हैं यह डेको आप पूरी के सभी लोग दकले हैं और कूर्छल्णीग अंद लेने की लिए जो हसीन वादिया है इस पहाडों की और यह जो जलजली है क्या कहना चाहेंगे ऐसा क्यूं होता है कुछ आप अपने विचार व्यक्त करें वो तो हम लोग पहली बार आए हैं कुछ बोल नहीं सकते लेकिन बहुत अच्छा लग रहा है आप कहां से आए हैं हम लोग जांगी चापा से आए हैं यह आपके 36 गड़ यानि एक अच्छा वहसूस टाइप का होता है जी यहां पे जो एक कूदने वाली प्रक्रिया होती आप देखना चाहेंगे जितने भी आते हैं लोग यहां पे यह योगा भी हो जाता है और आनंद भी ले लेते हैं अदभूत जो जमीन इस्पंज करती है इसके बारे में आ खुद्रत का जो अजब करिस्मा है और प्रकतिद्वारा दिया गया उपहार क्या कहना चाहेंगे जो जलजली यह जमीन है जिसको देखने के लिए काफी दूर दूर से लोग आते हैं अन्तर जन्पदी और अन्तर राजस्त्री पर इसको लोग देखने के लिए यह कुत आत है कि यह कुत्रत का करित्मा है तो हम इस पावन तर्थी पर आए और अलगे करित्मा भरकत हो रहा है दूर दूर से लोग आए हैं क्या कहना चाहेंगे जो जलजली यहां पर जगा का नाम है और प्रथभी इसमें इस पंज की तरह है उचलती हुई नजर आती है होता है कि जैसे नीचे स्प्रिंग लगा हुआ है जिसकी वज़से यहां की जमीन कूद रही है इमेन पार्ट का एक पर्याटक किस्टर इस्थल है जहां दूर दूर से लोग आते हैं इस जलजली जमीन पर कूदेने के लिए और अक्सर एक उसुखसा मन में रहती है कि आखिर ऐसा क्यों होता है इसके बारे में यहाँ पर जो इस्थानी लोग हैं जो लोग आए हैं मैं उसे भी बात्चित करूँगा और काफी आप वीडियो में देख भी सकते हैं कि बिल्कुल फुटवाल जैसे कूद रही है और काफी अच्छा भी लगता है इसी को देखने के लिए अंतर जनपती और अंतर राज इसे लोग इसको यहाँ पर देखने के लिए आते हैं क्या नमें आप रहा है जो पानी का जो परत हैं नीचे में होगा जमिन उपर होगा इसी नाम से हो रहा होगा पानी की परत नीचे होगी जैसे जर रहे ना तो धस भी जा रहा है और जैसे घास की उपर रख रहे हैं वह बाबाजी बोर रहे हैं कि घास की उपर पैर रखो तो कुछ नहीं हो रहा है मिट्टी में पैर रखने से पैर धस जाता है घास पे अगर आप रखेंगे तो पैर नहीं धसेगा और काफी दूर दूर से लोग आते हैं सर जी क्या कहना चाहेंगे ऐसी इस्थिती जनपद सर्गुज तीस गड़ में अन्यत तरह आप देख नहीं मिलेगी क्या कहना चाहेंगे इस जलजली जमी जमीन लेहां प्रकति ने पहार दिया है ऐसे लोगों को कि आप आवे और यहां पर आनंद ले मड़ें क्या कहना चाहेंगी कैसा लग रहा यहां से आप अच्छा लग रहा है सभी लोग प्रसंद हैं और इसलिए आते हैं इंज्वाइ करने के लिए अगर आप बीच में जाते हैं और पता लगा इतने सीने तक आगा घुश जाएंगे तो निकालने वाला कोई नहीं मिलेगा तमासा देखने वाले लुआ जानकारी भी लूँगा बाबाजी क्या कहना चाहें गे यहां की जल जली जमीन है इसके बारे में आप कुछ बतावें की कैसे यहां पर ऐसे हुआ है लोग बढ़ी दूर-दूर से लोग देखने कि नहीं आते हैं अप यहां पर क्या करते हैं हम तो यहीं तूरेस को बताते हैं घुमाते हैं आप बताते हैं गाइट का काम करते हैं यहां पर आपने कभी बताया कि ऐसा है जो जहां पर ज्यादा कीचड़ है वहां पर नहीं जाना चाहिए आप अंदर धस भी सकते हैं तो दोत मंगल कामला करूँगा बाबाजी के लिए और यहां के जो अवसदिया यहां पर पैड भी है जैसे कि बावाजी ने बताया कि इस एंदुर का फाला है तो ऐसे ही जगों का संरच्छित भी रखना चाहिए सरकार को भी चाहिए कि इन ब्रच्छों का जो है संरच्छड भी होना चाहिए और ऐसे पोधों को यहाँ पर रोपित भी करना चाहिए क्योंकि जो आक्सीजन के लायक हो यहां पर मैं 36 गर सरकार से निवेदन भी करना चाहूंगा कि ऐसे ब्रच्छों का यहां ब्रच्छार उपड करवा मैं जिसे आक्सीजन की मातरा कम नहो सभी लोगों के लिए मंगल कामना मैं संजय स्रिवास्तो नमस्कार